मैं hrishikesh sulabh जी आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि धरती आबा, अमली सारांश, आ, ऐसे रंगमंच के अनूठे, आ, चरित्रों का, आ, रचनाकार, ये दाता पीर का जो पूरा कथानक है जिस तरह से बुना गया है, आ, मध्यवर्गीय परिवार भी नहीं है उसमें, हम कह सकते हैं कि निम्न वर्गीय, आ, समाज के जिस संघर्ष को जिस तरह से आपने रचा है, इस तरह के सहिष्णुता वाले भाव, प्रेम के जो राग हैं उस उपन्यास में, और उसका फलक बहुत विराट है। इस दिमाग में कैसे आया कि मुझे, आ, रंगमंच के साथ-साथ जो मैं काम वहाँ करता हूँ और उपन्यास के क्षेत्र में जो मैं काम कर रहा हूँ, और उसमें ये कड़ी जो आज के समय की सबसे महत्वपूर्ण कड़ी मैं कह सकता हूँ, आ, सौहार्द का, उसको रचा जाना चाहिए। तो पूरी कहानी के साथ मैं चाहूँगा उसका नायक कौन है, क्योंकि उसमें नायक मुझे, आ, तो हर व्यक्ति, आ, नायक लगता है उसको पढ़ते समय, आ, छोटे से छोटा पात्र भी है वो भी, आ, नायक के तौर पर उभरता है।
देखिए, मैं, अ, पूरे उपन्यास का, अ, कथानक तो नहीं बताऊंगा, अ, उसके लिए समय भी नहीं है और संक्षिप्तीकरण की वो कला भी शायद, उम, नहीं है मेरे पास कि मैं बता सकूं। लेकिन इतना तो तय है कि हम जिस समय में जी रहे हैं, जिस समाज जिन स्थितियों में है अभी, वो बहुत कठिन है। जीवन बहुत सरल नहीं रह गया है, सहज नहीं रह गया है। धर्म जो कल तक जीवन पद्धति की तरह हम हमारे में शामिल था, आज वो हमारे लिए गहरे मतभेद का, घृणा का, उ-, हिंसा का कारण बन चुका है। तो यह उपन्यास मेरे लिए एक पड़ताल की तरह था कि इस अंग भंग समय में, इस ऐसे समय में जहां एक आंधी बह रही है, जहां, अ, जीवन सहज और सरल नहीं रह गया है, जो चीज़ें, जो मानवीय रिश्ते जिसके बल पर हमारा पूरा समाज खड़ा था, जो जिस समरसता के बल पर आज तक हम जीवित थे, क्या सचमुच वो खत्म हो गया है हमारे समाज से? क्या सचमुच, या यह एक राजनीतिक प्रपंच है जिसका शिकार हम होते जा रहे हैं? लेकिन मेरा संकट यह था कि मैं राजनीतिज्ञों की भाषा में बात नहीं कर सकता था, न दूसरे लेखकों की तरह मैं चाहता था कि मैं राजनीतिज्ञों की भाषा में बात करूं, मैं गल्प रचना चाहता था। और मेरा ऐसा मानना है कि राजनीतिज्ञों की भाषा में बात करते हुए हम अपना गल्प नहीं रच सकते, हम ईमानदार नहीं हो सकते।
तो इसलिए कोनों में, आंतरों में, जहाँ भी प्रेम छुपा हुआ है, समरस जीवन की संभावनाएं बची हुई हैं हमारे समाज में, जो हमारे जीवन और समाज में इस तरह बहुत सारी चीज़ें आज विन्यस्त हैं कि उन पर धूल धक्कड़ भले जम गया हो, लेकिन वे हैं, जीवित हैं, प्राणवान हैं, वहाँ स्पंदित हैं वे। तो उन जगहों की खोज कथा के माध्यम से करना इस उपन्यास को रचने का मुख्य उद्देश्य था।